नमस्कार शाथ यो स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल वी गोट क्लासिज में प्यारेवे इद्यारतियों इस क्लास में अपन फर्स्ट येर का जो इलेक्ट्रिशन ट्रेड़ वर स्टुडेंट्स जो हैं उनके लिए जो इलेक्ट्रिशन ट्रेड़ का पेपर है फर्स्ट एर का उसका मैं आपको इस वीडियो में पुरा हल करवा रहा हूँ तो आप अगर इलेक्रिशन ट्रेट से हैं और साथ ही फर्स्ट एर के इस्टुडेंट से हैं तो इस क्लास को आप अंतीम तक जरूर देखना इसमें आपको बहुत सहरा फ़ायदा होने वाला है आपको यह पता चलेघा कि किस तरह के क्यूशन्स अग्जाम में पूचा जाते हैं क्या क्या क्यूशन्स आते हैं किस टाब कि acet चूशन्स बहुत हैं तो यहाँ पर आपको जब आप पेपर को हल करेंगे तो आपको पदा चलेगा कि किस तरगे का पेपर एक्जाम में पूछा जाता है देखिए इसमें आपको जो आपकी थियोरी हैं उसके 38 कुशन्स देखने को मिलेंगे साथ-साथ ED के आपको यहाँ पर 6 Qushions देखने को मिलेंगे और Workshop के Alculation के आपको यहाँ पर 6 Qushions देखने को मिलेंगे और साथ-साथ जो आपकि Employability Skills से यानि की ES Subject हैं उसके आपको 25 Qushions देखने को मिलेंगे तो शुरुवाद करते हैं अपन Qushion की आपके सामने जो पहला क्यूशिन है वह आपको अच्छी तरीकी से दिख रहा होगा नहीं दिख रहा हैं तो आप क्यूलेटी को बढ़ा लेना ठीक है जरूर आप बढ़ा लेना ताकि आपको अच्छी से क्यूशिन दिख जाएंगे देखिए गरेलू वाइरिंग में लेंप चमक कम और मोटर दिमी गति से चलने का क्या कारण है यानि कि आपके घर में अगर लेंप लग रहा है या मोटर चल रही है मोटर दिरे गति से रोटेट कर रही है लेंप कम चमक रहा है दिम जल रहा है तो कारण क्या है तो उच वय मान SIRANI Пरिपत दोस यानि कि जू सरकिट है उसमें कहीं न कहीं सोट हो रहा है कहीं न कहीं फाल्ट हो रहा है उसमें जो रजिस्टेंस है वो फाल्ट दर्था रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर आपका D option completely सहीधा हो जाएगा नेक्स्ट जो क्यूशन है डाय इस्टोक सेट का क्या उप्योग है डाय इस्टोक सेट जो होता है वहाँ बेलनाकार जो पाइप सोते हैं पाइप जो होते हैं उन पर जो चूडिया होती है उनको बनने के लिए कामी लिया जाता है ठीक है तो चूडिया काटने के लिए यानि के बाहर के थ्रेड काटने के लिए अपन डाई सेड का उपयोग करते हैं अगला क्यूशन है बारी बार उठाने और इस्तानांतरित करने के लिए किस पद्दती का उपयोग किया जाता है तो अपन भारी बार को उठाने या एक जगे से दूसरी जगे ले जने के लिए क्रेन का उप्योग करते हैं तो कहेंगे क्रेन और सिलिंग अगला क्युशन आपके सामने है RLC स्रेंकला सिर्किट के परती बादा की गर्णा करने के लिए किस सुत्र का उप्योग किया जाता है तो परती बादा की गर्णा करने के लिए जिस सुत्र का उप्योग करता है वह उता है Z बराबर अंडर रूड आर इसक्वाइर प्लस कोश्टक XL-XC Square तो यह option कहा है द्यान से देखिए यहाँ पर तो अपन को तीनों में देखने को नहीं मिल रहा है बाकी देखिए यहाँ पर option D वाला option sorry sorry देखिए यहाँ पर C option में आपको same case है यह कहें देखने को मिल रहा है C option यहाँ पर complete ले आपका सही answer होगा next question आपके सामने है lithium cell का निर्गत voltage कितना होता है निर्गत voltage को कहते है output voltage तो output voltage पुछा गया है तो lithium cell जो होता है इसका output voltage 2.5 ओल्ट होता है ध्यान रखना ठीक है ना अगला question है समतल सतह में प्रकास के प्रवाहों को कोन साथ सब्द संदर भीत करता है तो वह होता है illu minus ठीक है तो यहाँ पर C option completely आपका सही answer हो जाएगा अगला question है lamp का नाम क्या है यह lamp आपके सामने है इस lamp का नाम पूचा है तो इस lamp का नाम होता है MA type या HPMV lamp तो यहाँ पर आपका D option completely सही answer हो जाएगा अगला question है सामगरी परतिक का नाम क्या है यह क्या है यह antenna है यह aerial है यह क्या है यह बहु इस्थिती एकल द्रोशीच है तो यह पर आपका C option completely सही answer हो जाएगा अगला question power watt meter reads कोन सा है तो power watt meter reads जो है वह वास्तविक सकती है अगला परिपत का कुल voltage क्या है देखे सारे जो है न यहाँ पर जितने भी sales है वो सारे समांदर करम में जुड़े हो है जब समांदर करम में कितने भी जुड़े हो लेकिन समांदर मात्रा के हैं यहाँ पर voltage होगा वो को ही होगा यानिके 1.5 ही होगा क्योंकि यह सभी क्या है 1.5 alt के sales लगे होए हैं तो यहाँ पर output भी क्या होगा 1.5 alt ही होगा अगला question है वीद्यू तो समांदर का नाम क्या है वीद्यू समांगरी आप यहाँ पर ध्यान पुर्वक देख सकते हैं यह holder है लेकिन यह holder कौन सा है यह जो holder है यह addition screw परकार holder है यहाँ पर view option आपका completely सही answer हो जाएगा अगला question है R1 का क्या नाम है R1 आपके सामने है यह layout है तो यह है इस्तापना योजना क्या कहेंगे इसको इस्तापना योजना कहेंगे ठीक है installation plan इसको कहेंगे ठीक है अगला question आपके सामने है पोल समायोजित वित्रन ट्रांसफार्मर में किस सीतलर विदी का उप्योग किया जाता है तो इसके लिए तेल प्राक्रतिक हावा प्राक्रतिक का प्रयोग करते है oil natural air natural ठीक है अगला question आपके सामने है विशिष्ट परतिरोध की SI1 क्या है विशिष्ट परतिरोध की जो इकई होती है वह ओम मेटर होती है तो यहाँ पर यह option आपका completely सही answer होगा थोड़ा सा मैं fast ले रहा हूँ क्यों क्योंकि देखिए यहाँ पर जो आप यह question से वो कापी सार है 75 question है 75 question को हल करवाने के लिए time ज़्यादा लगता है मैं नहीं चाहता कि time ज़्यादा लगे मैंने विशिष्ट इन question को अच्छी तरगे से अच्छी तरगे से पढ़ा रखा है तो आप description में मैंने सभी जो पीडियापस है आपको पढ़ना है आई टेपास करने के लिए उन सभी के link मैंने description में दिये है तो आप वहां से उन्हों सभी को पढ़ लेना ठीक है उनको जरूर देख लेना आप ताकि आपकी तयारी है न मजबुत तरीके से हो सके ठीक है और question के आप दूर बगे ना ठीक है अगला question आपके सामने है सुसक सेल में दनात्मक इलक्टोर्ड के रूप में क्या प्योग होता है तो दनात्मक रूप में कार्बन का प्योग करते हैं अगला question आपके सामने है ELCB का उद्देश क्या है आर्थ लिके सर्कीट ब्रेकर इसको कहते है तो इसका है आवस्यस दारा को देखना यहाँ पर A option completely सही आंसर होगा अगला question है एक खुले सर्कीट में परतिरोद का मान क्या है तो खुले सर्कीट में परतिरोद का जो मान होता है वह होता है अनंत ठीक है यहाँ पर धारा जो होती है वह सुनने होती है ध्यान रखना अगला question जो आपके सामने है तीन फेज सिस्टम में यदि फेज ओल्टेज 244 ओल्टेज हो तो लाइन ओल्टेज क्या होगा देखिए यहाँ पर तीन फेज सिस्टम में यदि फेज ओल्टेज 240 है तो लाइन ओल्टेज क्या होगा लाइन ओल्टेज क्या होगा ठीक है यहाँ पर लाइन ओल्टेज वाट इस दे लाइन ओल्टेज in three phase system if the phase voltage in 240 तो देखिए यहाँ पर single phase में 240 होता है तो three page है तो यहाँ पर कितना होगा 415 होगा normal सा question है यहाँ पर do option completely say answer है अगला question है यंत्र का प्रकार नाम यानि कि देखिए इसका नाम बदना है आपको यंत्र का प्रकार नाम यानि कि इसका नाम क्या है तो आकरशन प्रकार चल लोह है यानि कि moving iron है जो कि कौन सा है attractions वाला अगला question है source sale बनाने के लिए किस का उपयोग किया जाता है source sale बनाने के लिए silicon का उपयोग किया जाता है अगला question है उपकरण अर्थिंग के तूलना में system अर्थिंग अलग क्यों है तो यह करण यह है कि यह दारा वाहत चालकों से संबंदित है यह आपर यह option completely सही answer आपका हो जाएगा अगला question RLC परिपत के परतिबादा यानि कि जेल की गणना करने का सुत्र है यह दि प्रेज के परतिगाद संतुलित इस्तिति में विट इस्टॉन ब्रीज में गेलवनमेटर का रेडिंग क्या होता है तो वह होता है सुनने विक शेपन यहापर डी option आपका completely सही answer हो जाएगा अगला question क्या है तो देखे इस सामगरी का नाम क्या है तो देखे इस सामगरी का नाम है सिद्धे परवेस के साथ लोह सहीं जन यहापर डी option चीत्र बन रहा है नहीं CD के वाइरिंग बन रहा है ठीक है अगला question है इस ओजार का नाम क्या है यह ओजार है cutting plier ठीक है diagonal cutting plier इसको कहते हैं यहापर डी option completely सही answer होगा अगला question है soldering विदी का क्या नाम है soldering विदी का क्या नाम है तो यह gun soldering है सभी जानते है soldering gun है तो यहापर gun soldering आपका भी option completely सही answer हो जाएगा अगला question है एल्यूमीनियम चलक की चलकता का क्या मान है एल्यूमीनियम चलक की चलकता का जो मान होता है वह पेतिस मो परती मिटर होता है अगला क्यूशन इस सुरक्षा चीन है का नाम क्या है ये क्या है ये सुचनात्मक चीन है ठीक है सुचनात्मक चीन है क्या है यह सुचनादमक चिना है अगला क्यूशन है दिवतिया सेल किस नियम से कारे करते हैं तो वे फिराडे के विजुद अबगटे का नियम पर कारे करते हैं अगला क्यूशन है प्रकास का नाम क्या है यहाँ प्रकास का नाम पूचा है तो यह है sport light क्या है ये sport light है ध्यान रखना अगला क्यूशन food mixer में rotary switch का कारे क्या है तो यहाँ पर rotary switch का कारे पुछा है तो यह हैं गती चैन यहाँ पर a option आपका completely सही answer हो जाएगा अगला क्यूशन है short circuit test द्वारा transformer की किस हानी का निर्धार किया जाता है तो ताम रहा नहीं यहाँ पर आएगा आपका a option completely सही answer अगला क्यूशन है जो कि है ls रंकला mcb के साथ कोन से विद्ध उपकन परदान किया जाते हैं तो यहाँ पर general lighting ठीक है l यानि कि general lighting ठीक है अगला क्यूशन आपके सामने है transformer का तेल खराब होने का करण क्या है transformer का तेल जब खराब होता है जब उसके अंदर नमी चली जाती है जब उसके अंदर नमी चली जाती है तो वो क्या होता है कि नमी को सोक लेता है और फिर उसमें तेल में पानी मील जाता है तो क्या हो जाता है short circuit का current बन जाता है तो यहाँ पर A option completely सही आंसर आपका हो जाएगा अगला question है microwave oven में sister steer motor का कारे क्या है तो steer motor का जो कारे हैं वह यह है कि गूमता है और विद्यूत्य चुमी के उर्जा को दर्साता है यहाँ पर आपका D option completely सही आंसर हो जाएगा देखिए theory के questions आपके यहाँ पर समापत होते हैं अब आते हैं आपन वर्क्शॉप के calculations के questions पर देखिए question है आपके सामने पानी का विशिष्ट उश्मा का मान क्या है पानी के विशिष्ट उश्मा का जो मान होता है वह एक होता है ठीक है ज्यान रखना अगला question है जो कि हैं किस पद्धार्थ के त्रहव्यमान प्रती इकाई आयतन को क्या कहते हैं तो कहते हैं घनत ठीक है यहाँ पर D option completely say answer अगला question है साइन तीटा किस के बराबर होता है साइन तीटा जो होता है वह opposite side बटा hypotunes क्या होगा है आपन opposite side बटा hypotunes अगला question है एक इंच में कितने मिली मिटर होते हैं एक इंच में 25 दसमलो 4 मिली मिटर होते हैं अगर centimeter पुछे तो 2 दसमलो 5-4 centimeter होते हैं ठीक है अगला question है इनमें से मुलबुत इकाई या कोन सी है मुलबुत जो इकाई हैं वह लंबाई, द्रेवमान, और समय ठीक है C option completed, C answer 6 questions यहाँ पर आपके workshop calculations के भी समप्त होते हैं अब आते हैं अपन AD पर यानके engineering drawing पर questions है सामगरी के पारंपरिक परतिक को पहचाने परतिक ही यह है इसको आप पहचान ले कि यह आगिर में है क्या तो यह है काच क्या है यह काच है ठीक है अगला question आपके सामने है drawing अब्यास के अनुसार कौन सा drawing आयाम सही है तो यहाँ पर देखे कौन सा सही है तो यहाँ पर देखे आपके सामने यही क्या है सही है बाकी गलत क्यों है वो मैं आपको बता दूगा था कि आप अच्छे से समझ पाओगे क्यूशन को, यहाँ पर यह उपर लिखे होते है तो इसलिए सही है, ठीक है बाकी दूसरे option आप देखो देखे इसमें क्या गड़बड़ है, इसमें यह नीचे है, तो इसलिए गलत है देखे यहाँ पर और option देख लो यह वाला इसमें क्या है इसमें यह नीचे है, इसलिए गलत है ठीक है, और यहाँ पर देखे यहाँ पर जहाँ से देखना यहाँ पर यह उपर है, एक नीचे है ठीक है, तो यह यहाँ पर गड़बड़े यह उपर लिखाते है मिशे line के ठीक है इसलिए गलत हो चाते है अगला question है line B को पहचाने line B को पहचानना है यहाँ पर देखे line जो B दी गई है यह वाली ठीक है यह क्या है? यह Vima है क्या है यह? Vima है यहां से लेकर यहां तक कि number को दर्सा रही है यह क्या है VEMA Dimension है क्या कहेंगे इसको Dimension कहेंगे Dimension Line कहते है इसको C Option हिंदी में VEMA भी कहते है I AM DjamRK भी कहते है अगला Q7 आपके सामने चेतर में दर्साई PB अगला Q7 क ट्रिम की पहिचान कर यहई चान्दा है सबी जानते है Normal सा Q7 है Simple सा Q7 है पर डी ऑप्शन आपका कम्टेटली सही अंसर है अगला क्यूशन ए एफ़ोट सीट का ट्रिम किया हुआ क्या है इसको जरूर आप याद रखना 210 इन्टू 273 में यह आप याद रखना क्यों कि भूल जाओगे आप ठीक है 210 इन्टू 293 में याद रखना ठीक है अगला क्यूशन आपके सामने चित्र में दिखाए गए प्रेजम का नाम क्या है यह प्रेजम क्या है यह प्रेजम चतूरत हैं ठीक है स्क्वाइर वाला है क्योंकि वर्ग वाला है ठीक है क्या है वर्ग वाला है यहां पर आपका स्क्वाइर प्रेजम आपकर डियो ऑप्शन आंज़ाए अग्ला आते हैं employee ability स्किल Presence की कुश्वन पर सिंपल से इस ठीशिध ठीक है कुन सा एक अच्छा संचार माना जाता है है अच्छा संचार कुन सा माना जाता है वह हैं रिसीवर की पृति प्रेशक सकार आत्मक है । ठीक है shander is positive towards receiver छा गुंगी जो based कुछता है न उसको ऐसा लिखना चीए ताकि जो उसको प्राप्ट करता है शन्चार उसको अच्छा लगे ऐसा नहीं कि निगेटिव बुरा लगे उसके बारे में नकरातमक चीजे नहीं होती है वी ओप्शन आपकर आर्थिक विकास में उद्ध्यमी की भूमी का तो देखी ये होती है प्रतिवेक्ति आये में सुधार अगला क्यूशन है किस ओरियेंटेशन में टेक्स्ट चोड़ाई वार प्रिंट होता है तो वह होता है लेंडिस्किप यहाँ पर आपका डियोप्शन सही है अगला क्यूशन है तनाव क्या है तनाव क्या होता है निरासा या निरासा की भावना यही क्या होता है तनाव होता है अगला क्यूशन है नोकरी या काम में होना रोजगार कहते हैं उसको एमप्लोई कहते हैं अगला क्यूशन प्रश्ण का उतर देने का एक अच्छा तरीका क्या है इनको आप डिरेक्ली याद रखो क्योंकि इंग्रिस में आपके दिक्कत आ सकती है इसलिए इनको ऐसे याद रख लो ठीक है इस तरीके का क्यूशन आ जाए तो लगा देना अगला क्यूशन है रिक्ते इस्तान में उच्चत सर्वननां के साथ भरें देखें यहाँ पर क्या हैगा C made this cake मैंने की वह केख बना सकती है स्वेम का हर सेल पाएगा यहाँ पर ठीक है हर सेल पाएगा ठीक है अगला क्यूशन है आंतरिक पर रहना है तो आंत्रिक परेना क्या है वह यह है ज़्यादा देड़ तक ठीक है ठीक है लोंग लास्टिंग अगला क्यूशन है जो कि है सेडो का विश्तार क्या है SIDO का पूरा नाम क्या है तो वह है Small Industries Development Organization यहाँ पर A option completely सही आंसर हो जाएगा अगला निमने इस्तर की बासा को भी कहा जाता है उसको मस्चनी लेंग्वेज कहते हैं निमने इस्तर की बासा क्या है मस्चनी लेंग्वेज बोलने में बादा क्या डालता है बोलने में बादा क्या डालता है वह है गबराहट अगर आप गबरा होगे तो डंग से नहीं बोल पाओगे अगला क्यूशन है जो कि हैं सब दो में निमने लिखी थे सेट को सार तक वाक्या में फिर से वे वस्तित करें तो वह हैं सी वर्क्ड एज ए स्कूल टीचर यहाँ पर ए उप्शन कम्प्रेटली सही आंसर हो जाएगा अगला क्यूशन है सबी डिलिट किये गई फाइल है कहां इस्टोर की जाएगी तो वह है रिसाइकल बिन में इस्टोर की जाएगी अगला क्यूशन आपके सामने है रिक्ते इस्तान में उचित पर ती वर्ती स्टोरा नाम के साथ भरें तो वह है सी हेज हट हर सेल पाएगा वाई यहां है न भी ओप्शन यहां पर भी completely सही आंसर होगा अगला क्यूशन है कौन सी function कुझी आपको किसी file का नाम बदलने की अनुमती देती है तो यहां पर कौन सी function कुझी आपको किसी file का नाम बदलने की अनुमती देती है तो वहाँ है F2 ठीक है यहाँ पर A option सही answer होगा अगला question है मान है यान कि value जार हमारे दृष्टिकों और कारवाई को प्रेरित करना यहाँ पर A option सही answer होगा आवाज की पीछ का उठना और गिरना कहलता है क्या कहलता है आवाज की पीछ का उठना और गिरना क्या कहलता है आवाज का उतार चड़ाओ कहलता है ठीक है अगला question है स्वोट विशलेशन में S का आर्थ क्या है स्वोट यानि कि HWOT में जो S है ना इसका क्या है इसको आप जो PDF से ना उसमें देख एक से का बता रखा है तो पीडियो आप जरूर पढ़ना है ना इस ट्रेंद कहते है उसको क्या क्या है इसको क्या कहेंगे इस ट्रेंद कहेंगे ठीक है अगला question है जो कि है आपके सामने देख यह वाक्य में वाक्य के लिए उप्यूक तो डब्ल्यू एच सब्द चुने तो डब्ल्यू एच के आएगा एनिमल डू यू लाइक विच आएगा यहाँ पर विच एनिमल डू यू लाइक ठीक है अगला question आपके सामने CPU में होता है CPU में control unit और ALU होता है ठीक है माद्यम से बाजार ग्राकों तक पोच सकता है तो क्या है वह है manufacturers, retailer और customer यहाँ पर आपका C option completely C answer होगा अगला question जो कि है cut command के लिए एक shortcut के कुंजी क्या है तो shortcut कुंजी है control plus X cut command के लिए क्या है control plus X यह C coffee के लिए होता है और V जो है न यह होता है pest के लिए ठीक है अगला question है RTI है RTI के राइट to information यहाँ पर D option आपका सही answer होगा तो यहाँ पर आपके 75 questions में इस वीडियो में करवा दिये है regular तरिके से अब यह series आपकी चलती रहेगी चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया तो कर लेना वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर शेर कर देना था कि वो भी देख सके वो भी अपनी जो class तक पोच बना सके ठीक है तो वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर शेर कर देना ठीक है मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद सुक्रिया